Hello and a very good morning, Sports Yaari पर आप सभी का स्वागत है। जहां एक तरफ पचास over की क्रिकेट यानी कि वनडे क्रिकेट को लेकर लगातार सवाल उठ रहे हैं, वहीं आई सी सी की तरफ से फैसला आया है कि आने वाले तीन सालों में भारत में दो दो फिफ्टी ओवर्स World Cup होंगे। दो हज़ार तेईस जैसे कि आप सभी को पता है कि भारत में मेंस World Cup तो होना ही है। अगर आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है कि दो दो World Cup क्या मेंस World Cup होने वाले, तो ऐसा नहीं है, बल्कि दो हज़ार पच्चीस में होने वाले विमेंस World Cup की मेजबानी भी भारत को मिली है और ये फैसला लिया गया है आई सी सी की जो एनुअल कॉन्फ्रेंस थी बर्मिंघम में, जो हम लगातार चर्चा कर रहे थे कि वहां पर और भी इंपॉर्टेंट जो है फैसले लिए जाने हैं, जैसे कि अगला एफ टी पी दो हज़ार तेईस से दो हज़ार सत्ताईस का एफ टी पी भी तैयार है और आने वाले हफ्ते में वो आपके सामने भी होगा। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं इन फैसलों की जो हम बात कर रहे हैं कि विमेंस क्रिकेट को लेकर क्या कुछ हुए हैं। तो विमेंस क्रिकेट में दो हज़ार चौबीस से लेकर जो आगे होने वाले मुकाबले हैं उनका जो है एक तरीके से फैसला ले लिया गया है कि कौन से देश कौन से इवेंट होस्ट करेंगे। और जैसे हम बात कर रहे थे कि मेंस क्रिकेट की तरह ही विमेंस क्रिकेट में भी हर एक साल एक आई सी सी इवेंट है, तो एक नज़र डाल लेते हैं आई सी सी की तरफ से जो अपडेट आ गई है और फाइनल हो चुके हैं वेन्यू दो हज़ार चौबीस से लेकर जो हम बात कर भी रहे हैं कि एक एक करके साल दर साल जो ब्रेकअप है, तस्वीर आपकी स्क्रीन पर अभी दिखाते हैं जिसमें पूरा का पूरा जो है ब्रेकअप भी है। और वहां पर आप देख सकते हैं कि दो हज़ार चौबीस में ये है जी जो बांग्लादेश में टी ट्वेंटी World Cup होना है। इससे पहले आपको पता है कि दो हज़ार तेईस में ऑलरेडी एक जो विमेंस World Cup है वो साउथ अफ्रीका के लिए स्केड्यूल्ड है। दो हज़ार पच्चीस में फिर आप देखेंगे तो यहां पर एक World Cup जो और भारत की मेजबानी में ऐड हो जाता है, तो दो हज़ार तेईस में यानी कि हम मेंस World Cup की मेजबानी करेंगे, फिर दो हज़ार पच्चीस में विमेंस World Cup की। नीचे आप ये भी देख सकते हैं कि दो हज़ार चौबीस का जो टी ट्वेंटी World Cup है उसमें दस टीमें होंगी, तेईस मुकाबले होंगे। दो हज़ार पच्चीस के फिफ्टी over World Cup में आठ टीमें होंगी, इकतीस मुकाबले होंगे। दो हज़ार छब्बीस के जो टी ट्वेंटी World Cup में जो इंग्लैंड ने होस्ट करना है, जून में World Cup वहां पर होस्ट किया जाएगा, वहां पर बारह टीम्स, यानी कि टीम्स आप देख रहे हैं दो हज़ार चौबीस से दो हज़ार छब्बीस में बढ़ जा रही हैं, यानी कि बारह टीम्स होंगी और तैंतीस मुकाबले वहां पर होंगे। साथ ही साथ आप देख रहे हैं दो हज़ार सत्ताईस ये है जी चैंपियंस ट्रॉफी का एडिशन, जहां पर हम देख रहे हैं कि छह टीमें सोलह मुकाबले। तो चैंपियंस ट्रॉफी में अभी जो है होस्ट श्रीलंका है, बट उधर डिपेंड करेगा कि क्वालिफिकेशन क्या है, तो इन सब पर जो है डिपेंड करेगा कि श्रीलंका में जो होस्टिंग राइट्स हैं फिर वो वहीं पर रहेंगे या नहीं, डिपेंडिंग कि श्रीलंका उस इवेंट के लिए क्वालिफाई करता है। और साथ ही साथ ये बता दें कि जो चैंपियंस ट्रॉफी है मेंस क्रिकेट में आप सभी को पता है कि पचास over का फॉर्मेट रहता है, लेकिन विमेंस क्रिकेट में जो पहला पहला चैंपियंस ट्रॉफी का इवेंट होगा वो होगा आपके टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। साथ ही अब आपको जो अगली तस्वीर पर लेकर चलते हैं जहां पर आपको और तस्वीर जो है साफ होगी कि किस तरीके से जो है इवेंट मेंस के भी लाइंड अप हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं दो हज़ार चौबीस में यू एस ए और वेस्ट इंडीज ने जो है होस्ट करना है टी ट्वेंटी World Cup. इससे पहले जैसे आप सभी को पता है इस साल होने वाला T twenty world cup Australia में है। फिर अगले साल जैसे मैंने बताया था कि भारत में दो पचास over के जो World Cup होस्ट होने उनमें से तेईस का World Cup भारत में है। फिर चौबीस में आप देख सकते हैं यू एस ए और वेस्ट इंडीज। पच्चीस में चैंपियंस ट्रॉफी जो बीच में लग रहा था कि शायद अब खत्म हो जाएगी, लेकिन पच्चीस में पाकिस्तान जा रही है, पाकिस्तान भी एक आई सी सी इवेंट होस्ट करेगी। फिर छब्बीस में फिर से जो है भारत में आप देख सकते हैं कि इंडिया और श्रीलंका जो है कंबाइंड होस्ट रहेंगे men's T twenty world cup के। फिर सत्ताईस में पचास over का World Cup जाएगा अफ्रीका। फिर दो हज़ार अट्ठाईस का टी ट्वेंटी World Cup फिर से चले जाएगा आपका ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, यहां पर संयुक्त मेजबानी वो करेंगे। फिर दो हज़ार उनतीस में चैंपियंस ट्रॉफी भारत में होगी। दो हज़ार तीस में इंग्लैंड, आयरलैंड और Scotland T twenty world cup host करेंगे। और फिर दो हज़ार इकतीस में फिर से एक बारी भारत में जो है fifty over world cup, but यहां पर एक तरीके से दोबारा जो है कि होस्ट दो हैं, बांग्लादेश और इंडिया। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से भारत में अब इवेंट्स लगातार जो हैं बढ़ रहे हैं। इसके एडिशन में आप देखिए दो हज़ार तेईस का अगर आप ऐड कर दें, जो इस जो करंटली आपकी स्क्रीन पर जो तस्वीर है उसमें आप देखेंगे तेईस का ऐड कर दें इवेंट जो पचास over का World Cup भारत में होना है, और पच्चीस का भी अगर ऐड कर दें आप जो विमेंस World Cup भारत में होना है, तो उस लिहाज से आप देखेंगे कि तेईस, पच्चीस, छब्बीस, उनतीस और फिर इकतीस, यानी कि पांच इवेंट्स आपके जो आने वाले अगर हम देखें साफ तौर पर जो अगले नौ सालों में है वो लाइंड अप हैं इंडिया में। तो इंडियन क्रिकेट फैंस के लिए जो है एक्शन की भरमार रहेगी क्रिकेट फील्ड से, मेंस, विमेंस और साथ ही साथ अभी जो है अंडर नाइनटीन के भी जो है कुछ डिसीजंस होने हैं और हो सकता है उसके बाद वहां पर भी कुछ आपको जो है इसमें इजाफा होते हुए दिखे। तो ये थी अपडेट जो मैंने बताया कि जो एनुअल कॉन्फ्रेंस वहां पर हुई आई सी सी की तरफ से। साथ ही साथ जो और अहम फैसले लिए गए उनमें से ये है कि एफ टी पी, जिस पर लगातार चर्चा चल रही है कि हर एक बोर्ड ने अपनी डोमेस्टिक लीग्स के लिए विंडो मांगी है, तो वो यहां पर फाइनलाइज हो चुकी है जो आपके सामने बहुत जल्द आ जाएगी और उसमें देखेंगे कि किस तरीके से क्रिकेट स्केड्यूल्ड है। और उससे बड़ी अपडेट है वो है डब्ल्यू टी सी पर, जो आपने पूरे फिक्सचर्स देखे आई सी सी इवेंट्स के, इनमें आप ऐड कर दीजिए डब्ल्यू टी सी के फाइनल। तो डब्ल्यू टी सी के फाइनल्स पर एक चीज साफ कर दी गई है कि दो हज़ार तेईस दो हज़ार पच्चीस जो दोनों फाइनल हैं वो खेले जाएंगे लॉर्ड्स में। जो फर्स्ट डब्ल्यू टी सी का फाइनल था वो भी लॉर्ड्स के लिए स्केड्यूल्ड था, लेकिन वहां पर क्योंकि उस वक्त पर कोविड की वजह से जो प्रॉब्लम्स चल रही थी वहां पर मूव कर दिया गया था साउथहैम्पटन। लेकिन अब यहां पर यह तय कर लिया गया है कि जो अगले दोनों डब्ल्यू टी सी के फाइनल होंगे वो लॉर्ड्स में ही होंगे और वही जून का वक्त रहेगा जहां पर फाइनल खेला जाएगा। और अभी इस लिहाज से डब्ल्यू टी सी के लिहाज से बहुत ही जो है इंटरेस्टिंग चल रहा है टेबल, जहां पर सबकी नजरें हैं ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका, फिर इंडिया पाकिस्तान भी मिक्स में है और थोड़ा सा भी ये कहना गलत नहीं होगा कि आउटसाइड चांस वहां पर श्रीलंका के पास भी है। तो ये अपडेट थी आई सी सी की तरफ से, जहां पर साफ हो गया है कि अब इंडिया के पास और ज़्यादा इवेंट्स ऐड हो गए और विमेंस जो क्रिकेट है उसमें भी लगातार जो है जिस तरीके से एक्शन बढ़ाया भी गया है। और साथ साथ ये आप देख सकते हैं कि सब कॉन्टिनेंट में ही आपको जो है मेजरली जो है अभी जो आने वाले जो फिक्सचर्स में जो डिसाइड किया गया है चौबीस से सत्ताईस के विंडो में, वो सब कॉन्टिनेंट्स में डिपेंडिंग इसमें बस आखिरी श्रीलंका की क्वालिफिकेशन पर डिपेंड करेगा कि श्रीलंका वहां पर होस्ट होंगे या नहीं। तो ये थी अपडेट जहां पर हम आपको बता रहे थे किस तरीके से भारत में पचास over के एक नहीं बल्कि दो दो वर्ल्ड कप्स होस्ट किए जाएंगे। तो ये वीडियो और इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, पसंद आई हो तो लाइक भी करें और Sports Yaari को सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। उम्मीद करते हैं आपका दिन ज़बरदस्त रहे। जय हिंद, जय भारत।